अस्सलाम वालेकुम, I am Abdullah Iftikhar and you are watching Juris Prudentia. आप सब लोग सोच रहे होंगे कि Juris Prudentia क्या अजीब चैनल का नाम रखा गया है, तो let's discuss it. Basically Juris Prudentia is a Latin term which mean knowledge of law. Knowledge of law एक बहुत वाइडर टर्म है और जूरिस्प्रूडेंस Juris Prudentia से निकला है। अब जूरिस्प्रूडेंस का मतलब है स्टडी ऑफ लॉ और इसको जूरिस्प्रूडेंस को साइंस ऑफ लॉ भी कहा जाता है। अगर आप लोग भी ये सोचते हैं कि एक आम शहरी का कानून के इल्म से क्या ताल्लुक, तो ये बिल्कुल गलत सोच है, क्योंकि एक आम शहरी को भी उतना ही इल्म होना चाहिए कानून का जितना कि एक वकील को इल्म है। वो इस वजह से कि क्योंकि एक अच्छा आम शहरी वो होता है जिसको अपने हकूक़ फ़राइज़ का पता हो। अब हकूक़ फ़राइज़ के इल्म के लिए आपको कानून पढ़ना पड़ेगा और कानून पढ़ना पड़ेगा, फिर ही आप अपने राइट्स और अपनी ड्यूटीज़ को अच्छे तरीके से जान सकेंगे और सोसाइटी के अंदर अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकेंगे। जूरिस्प्रूडेंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हमें लॉ के स्टार्ट से ही पढ़ाना शुरू कर दिया जाता है और एक अच्छा वकील डिग्री के बाद भी इस सब्जेक्ट को नहीं छोड़ता। तो नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जूरिस्प्रूडेंस और कानून का क्या ताल्लुक है। जूरिस्प्रूडेंस कानून के इल्म को कहते हैं, तो आम शहरी के लिए भी उतनी ही इंपॉर्टेंस रखता है जितनी लॉ फील्ड से रिलेटेड लोगों के लिए है। तो ये तो हो गया जूरिस्प्रूडेंस और हमारे चैनल Juris Prudentia का शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन। तो अब बात करते हैं कि हमने ये चैनल क्यों बनाया है। बेसिकली हम अवामुन्नास को कानून के हवाले से और लीगल प्रोफेशन को आम करने के लिए ये चैनल बना रहे हैं और इस पर इस तरह का कंटेंट लाएंगे कि वकला हज़रात, लॉ स्टूडेंट्स और इसके साथ साथ आम शहरी भी उसी तरह इंगेज हो जिस तरह हमारे वकील या हमारे लॉ स्टूडेंट्स इंगेज होंगे। वो इस वजह से कि हम कानून को आसान अल्फाज में आप लोगों के सामने प्रेजेंट करेंगे, डिफरेंट लॉज के ऊपर बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि अब दुनिया डिजिटलाइज होती जा रही है, बट लॉ एक ऐसा प्रोफेशन था जो कि काफ़ी अरसे से उस तरह डिजिटलाइज नहीं हो सका जिस तरह बाकी प्रोफेशन हुए, और एक गैप होने की वजह से लोगों को इसमें अब शामिल होने का मौका मिल गया। और हमने इस चैनल को इसी वजह से बनाया है कि हम लॉ को और लॉ के प्रोफेशन को, एक वकील की ज़िंदगी में जो मामलात आते हैं लॉ की डिग्री करने के बाद, उसको मसाइल, उसका हल और कानून, कानून का फ़हम, अदालतों, अदालतों का निज़ाम, अदालतों में चलने वाले केसेस के हवाले से बात करेंगे। मेन इसके कुछ पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर हम जिस तरह का कंटेंट बेसिकली क्रिएट करेंगे। पहला पॉइंट इसमें आता है कि हम इसमें पाकिस्तान के नामवर लॉयर्स और फॉर्मर जजेस के इंटरव्यू करेंगे और उनसे पूछेंगे कि जब वो इस प्रोफेशन में आए तो उनको क्या-क्या मसले दरपेश आए और उन्होंने कैसे इस मसलों को हल किया और इस प्रोफेशन में अपना नाम बनाया। दूसरी चीज़, मुल्क पाकिस्तान में उभरते हुए नौजवान वकला के इंटरव्यूज़ करेंगे और वो अपने यंग दोस्तों को बताएंगे कि जो लोग कानून के प्रोफेशन में कदम रखेंगे लॉ की डिग्री के बाद, उनको क्या क्या इकदाम करने चाहिए, वो किस तरह इस लॉ के प्रोफेशन में अपना नाम बना सकते हैं और वो किस तरह इस सोसाइटी और इस पाकिस्तान को सर्व कर सकते हैं। तो हमारा दूसरा मेन पर्पज़ इस चैनल का ये होगा। थर्डली, हम इस चैनल के ऊपर अवामुन्नास के लिए कानून को आसान अल्फाज में करके पेश करेंगे और सोसाइटी के अंदर और रोज़मर्रा ज़िंदगी में आने वाली मुश्किलात और उसके हवाले से हम इस पर डिफरेंट लॉयर से उनकी राय लेंगे और आवाम को बताएंगे कि अगर कुछ ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो आपने उसको कैसे कवर करना है और आपने उसमें से कैसे गुजरना है। ये तभी पॉसिबल होगा जब एक आम शहरी को कानून का इल्म उसी तरह होगा जिस तरह एक वकील को होता है। और इसीलिए हमारा तीसरा पर्पज़ होगा इस चैनल के ऊपर, हम कानून को आसान अल्फाज में आवाम के सामने पेश करेंगे, जिसके ऊपर जिसको देखकर उनको अपने लीगल राइट्स, ड्यूटीज़ के हवाले से पता लगेगा। हमारा चौथा काम इस चैनल के ऊपर होगा कि साइलीन और वकला को दरपेश मसाइल के ऊपर हम उन्हीं की ज़ुबानी बात करेंगे। इसमें हम रोड शोज़ करेंगे और डिफरेंट डिफरेंट कोर्ट्स में जाकर और उनके वकीलों के और आवाम के मसाइल के ऊपर बात करेंगे, जिसमें वो ख़ुद बताएंगे कि उनको क्या क्या मसले हैं और इनका हल क्या होना चाहिए। Last but not the least, हम केस लॉज के ऊपर, जजमेंट के ऊपर और न्यू लॉज के ऊपर डिफरेंट पैनल्स की डिस्कशन करेंगे, डिफरेंट शोज़ करेंगे और डिफरेंट इंटरव्यूज़ करेंगे इसके ऊपर। इंशाल्लाह हम केस लॉज के ऊपर एक प्रॉपर बुलेटिन स्टार्ट करेंगे जिसमें हम हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के केसेस को डिस्कस करेंगे और उनके ऊपर ऑनरेबल जजेस की तरफ से दिए जाने वाले डिसीजन के ऊपर बात करेंगे। ये तो होगी हमारी बेसिक डोमेन कि हम किसके ऊपर हमारा बेसिक बेसिकली हम हमारे चैनल पे किस तरह का कंटेंट प्रोड्यूस होगा। अब हम बात करते हैं कि ये चैनल कौन चलाएगा और इसके बैकएंड पे कौन लोग होंगे। ये चैनल पाकिस्तान के नामवर वकला की निगरानी के अंदर चलेगा और वो ख़ुद भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के नामवर वकला के इस पर इंटरव्यूज़ आएंगे, फॉर्मर जजेस के इंटरव्यूज़ आएंगे, जिसकी जिसको देखकर आप कुछ ना कुछ इससे लाजमी तौर पर सीखेंगे। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि हम आपको ऐसा कंटेंट दे सके जिसको देखकर लॉ स्टूडेंट्स, वकील, अवामुन्नास को कुछ ना कुछ फ़ायदा हो और हमारे इस चैनल का मकसद पूरा हो जाए। आज ही इसको सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ इसको शेयर लाजमी कर दीजिएगा। चलिए, आज से हमारा बाकायदा आगाज़ हो चुका है इस चैनल का। अभी हम इस पे आप अहबाब के लिए रेगुलर कंटेंट क्रिएट करेंगे और जिस तरह का कंटेंट इंशाल्लाह हम क्रिएट करेंगे आपको वो देखकर भी अच्छा लगेगा और वो इंफॉर्मेटिव होगा। बेसिक हमारे जो मेन कंटेंट के अंदर बात होगी वो ये होगा कि कंटेंट इंफॉर्मेटिव होगा, कंटेंट को आप अपनी सोसाइटी के साथ, अपने लॉज के साथ, हर चीज़ के साथ रिलेट कर सकेंगे और कंटेंट से आप मैक्सिमम फ़ायदा ले सकेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को शेयर कर दें और ख़ुद भी सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट video में। देखते रहें Juris Prudentia.